तो नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का ras junction पर। मैं हूं घनश्याम शर्मा और सुप्रभात। दिनांक 8 जनवरी 2021 के daily current affairs के एडिशन में आज हम बात करेंगे आरपीएससी के लिए कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो दोस्तों 2020 तो समाप्त हो चुका है, लेकिन उसका जो करंट अफेयर्स का कंप्लीट एडिशन है वो वार्षिकांक के रूप में अवेलेबल है आप सभी के लिए हमारी एप्लीकेशन पर, जिसका नाम है ras junction. तो आज ही गूगल प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके और आप इसका लाभ उठा सकते हैं। इसके अलावा जो ACF की तैयारी कर रहे हैं उन छात्रों के लिए ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान का जो है एक कोर्स हमने लॉन्च किया है। मनीष सर, जिन्होंने आपको पहले इकोनॉमी भी कंप्लीट करवाया है, उन्होंने ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान का कोर्स लॉन्च किया है। तो डेडिकेटेड कोर्स है ACF के स्टूडेंट्स के लिए, पेपर वन के लिए तीन सौ रुपये मात्र में जो भी छात्र इसे लेना चाहते हैं वो एप्लीकेशन पर जा सकते हैं। चलिए तो शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे आज भी, तो आप अंत तक बने रहिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो भारत के पहले निजी क्षेत्र के स्पेस लॉन्च व्हीकल का नाम क्या है? दोस्तों विक्रम वन के नाम से एक निजी कंपनी द्वारा, जिसका नाम स्काई रूट है, वो कंपनी भारत के पहले निजी क्षेत्र के स्पेस लॉन्च व्हीकल को तैयार कर रही है। तो लगातार सरकार द्वारा जो है अंतरिक्ष क्षेत्र में निजी क्षेत्र के सहयोग को लेने का काम किया जा रहा है। दो बड़ी कंपनियां इससे पूर्व बनाई जा चुकी है, जिनमें एक न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के नाम से और दूसरी इन स्पेस के नाम से। तो ये दोनों ही कंपनियां जो है वर्तमान समय में वाणिज्यिक निजी उड़ानों को प्रोत्साहित करने का कार्य कर रही है और इसके साथ साथ भारतीय इंडस्ट्री जो है, जो निजी इंडस्ट्री है, उसका लाभ लेने का काम यहाँ पर कर रही है। तो भारत की पहली निजी अंतरिक्ष कंपनी है स्काई रूट एरोस्पेस, जिसने full solid propulsion rocket stage का परीक्षण किया। इस रॉकेट स्टेज को कलाम फाइव नाम दिया गया है। तो ये जो प्रोपल्शन रॉकेट स्टेज है उसी का नाम है कलाम फाइव। कलाम फाइव का निर्माण एडवांस्ड कार्बन कंपोजिट स्ट्रक्चर से किया गया है और इस सॉलिड प्रोपल्शन रॉकेट में नौ तरह की अलग अलग विनिर्माण प्रक्रियाओं का प्रयोग करते हुए पंद्रह से भी ज्यादा उन्नत सामग्रियां लगाई गई है। इस प्रौद्योगिकी का प्रयोग कंपनी जो है वो अपने विक्रम वन नामक स्पेस व्हीकल में करेगी। तो वर्तमान में जिस तरह से हमारे पास में पीएसएलवी और जीएसएलवी हैं, उसी तरह से अब ये कंपनी जो है सन साइंक्रोनाइज जो ऑर्बिट्स हैं, ठीक है, लॉन्च जो लोअर ऑर्बिट्स हैं, एसएसएलओ जिनको कहा जाता है, तो सूर्य तुल्यकालिक जो निम्न कक्षाएं हैं उनमें अपने उपग्रहों को भेजेगी। और विक्रम वन की क्षमता 250 किलोग्राम तक के छोटे उपग्रह जो होते हैं उनको भेजने की होगी। इसके बाद क्रमशः विक्रम दो और विक्रम तीन लाए जाएंगे, जिनमें इसकी जो वजन लेने की क्षमता है उसको बढ़ाया जाएगा। विक्रम वन लॉन्च व्हीकल के तीसरे चरण का परीक्षण, जिसको कलाम हंड्रेड नाम दिया गया है, वो कुछ ही दिनों बाद में वापस से किया जाएगा।
स्काई रूट ने इसरो की मदद से दिसंबर 2021 तक इसे लॉन्च करने का लक्ष्य भी रखा है। अगर इस कंपनी की बात करें तो ये भारत की निजी एरोस्पेस कंपनी है जो हैदराबाद में बेस्ड है। इस कंपनी की स्थापना वर्ष 2018 में की गई थी और पहली बार अगस्त 2020 में इसने अपने रॉकेट इंजन रमण का परीक्षण भी किया था। तो स्काई रूट और विक्रम वन को आप याद रखें क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, निजी क्षेत्र में पहली बार हो रहा है तो प्रश्न आ सकता है। दोस्तों, हाल ही में चार न्यायालयों में मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई थी और उसके बाद अब एक और नियुक्ति की गई है श्री सुधांशु धूलिया की गुवाहाटी उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के रूप में। मूलभूत रूप से उत्तराखंड के उच्च न्यायालय के ये न्यायाधीश थे श्री न्यायमूर्ति सुधांशु धूलिया, और इनको अब गुवाहाटी उच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त किया गया है, मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। दोस्तों, इनकी हिस्ट्री की अगर बात करें तो सुधांशु धूलिया 7 जुलाई 1986 को एक वकील बने और इसके बाद इलाहाबाद और उत्तराखंड उच्च न्यायालय में उन्होंने सिविल, संवैधानिक सेवा और श्रम मामलों में वकालत की। 1 नवंबर 2008 को वे उत्तराखंड उच्च न्यायालय में स्थायी न्यायाधीश बने थे, जिसके बाद अब उन्हें गुवाहाटी में मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है। दोस्तों, लगातार जो देश में रेलवे है उसके उन्नतिकरण का कार्य चल रहा है और इसी क्रम में जो डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है उसके पश्चिमी गलियारे में रेवाड़ी मदार खंड का हाल ही में समर्पित किया गया देश को। दोस्तों, ये रेवाड़ी मदार खंड 306 किलोमीटर लंबा है, जिसमें से 227 किलोमीटर का हिस्सा राजस्थान में है। तो राजस्थानी क्षेत्र में औद्योगिक विकास के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका ये देगा, क्योंकि अब जो है ट्रेनें और अधिक तेज गति से माल को एक देश एक, एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचा पाएगी। यह खंड हरियाणा राज्य में महेंद्रगढ़ और रेवाड़ी जिलों में लगभग उन्यासी किलोमीटर, राजस्थान के जयपुर, अजमेर, सीकर, नागौर और अलवर जिलों में 227 किलोमीटर में फैला है। अभी मैं इसके चित्र से भी बात करूंगा। WDFC अर्थात वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का लगभग 40% भाग राजस्थान में है। नए स्टेशंस बनाए गए हैं, तो 9 नए स्टेशन हैं जिनमें new Dabla, new Bhagega, new Shri Madhopur, new Pachar Malikpur, new Sakhun और न्यू किशनगढ़, जबकि 3 जंक्शन स्टेशन जिसमें न्यू रेवाड़ी, न्यू अटेली और न्यू फुलेरा सम्मिलित। अब आप इस चीज को समझिए कि यहाँ पर नए स्टेशन क्यों बनाए गए। दरअसल एक डेडिकेटेड कॉरिडोर है जो सामान्य जो रेलवे की लाइन्स है उनसे अलग है और ये केवल और केवल फ्रेट अर्थात जो माल है उसी के परिवहन के लिए काम में लिया जाएगा। एक संस्थान की स्थापना की गई थी कंपनी के रूप में dedicated freight corridor corporation of India को ये बनाया गया ताकि पूरे देश भर में ऐसे डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बनाए जा सकें। इसमें पश्चिमी विशेष मालवाहक गलियारा 1506 किलोमीटर का है और पूर्वी विशेष मालवाहक गलियारा 1875 किलोमीटर का। ये दो गलियारे अब तक सैंक्शन हो चुके हैं और वर्तमान में काम कर रहे हैं। इनके बारे में बात करें तो जो पश्चिमी है वो लुधि सॉरी पूर्वी जो है वो लुधियाना पंजाब से होकर के और पश्चिम बंगाल के दनकुनी जाएगा। जबकि जो पश्चिमी गलियारा है वो उत्तर प्रदेश में दादरी से मुंबई में जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह को जोड़ेगा। अब आप यहाँ पर चित्र में देख सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट्स कैसे काम करेंगे। तो ये लुधियाना पंजाब से होकर के हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उसके बाद में बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल के दनकुनी तक ये पूरा का पूरा डेडिकेटेड कॉरिडोर है जहां से केवल मालगाड़ियां गुजरेगी। इसी को जोड़ा गया है फिर दादरी से और हरियाणा होते हुए, राजस्थान होते हुए गुजरात और उसके बाद मुंबई। तो ये मुंबई में जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट को जोड़ेगा ताकि जो निर्यात की गतिविधियां हैं उनको और अधिक तेज किया जा सके। इसके अलावा और भी देश में डेडिकेटेड कॉरिडोर बनेंगे, जैसे कि साउदर्न डीएफसी हो गया, नॉर्थ साउथ डीएफसी जो कि आपके पीरथला से शुरू होगा, ठीक है, और ये विजयवाड़ा तक जाएगा, उसको आगे फिर एक्सटेंड किया जाएगा चेन्नई तक। इसी तरह से एक जो है आपका ईस्ट वेस्ट डेडिकेटेड कॉरिडोर होगा जो भुसावल से शुरू होकर के और यहाँ खड़गपुर को जोड़ेगा और एक दू, दूसरी तरह आनंद आंदल को जोड़ेगा, ठीक है। इसी तरह से खड़गपुर से लेकर के और विजयवाड़ा तक और फिर उसके बाद में ये एक ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर जोड़ा जाएगा और सदर्न डीएफसी के रूप में आपके मडगांव से और रानीगुंटा को जोड़ा जाएगा। तो ये कुछ कॉरिडोर्स बनाए जा रहे हैं जिनसे तेजी के साथ में माल परिवहन को आयोजित किया जा सके और देश से निर्यात को बढ़ावा देने के साथ देश का विकास भी हो सके। चलिए, हाल ही में भारत में शुरू विश्व की पहली electric loco double stack container मालगाड़ी की लंबाई कितनी है? 1.5 किलोमीटर के साथ में इस मालगाड़ी को हाल ही में इस नए रूट पर जो नई new Ateli new Kishangarh station है उसके बीच में रवाना किया गया, जिसको कल लॉन्च भी किया गया था। दोनों ट्रेनों के फ्रंट लोको वैग डब्ल्यू ए जी बारह है। इसको समझो आप, ये क्या है। दरअसल आपने देखा होगा कि मधेपुरा बिहार में हमारे 12,000 हॉर्स पावर के इंजन को पिछले कुछ आ, सालों में आपने पढ़ा होगा कि लॉन्च किया गया हाल ही में, और ये दुनिया का सबसे अधिक पावर वाला लोको पावर इंजन है। तो हमने हम भी घुस गए थे उन लोगों के बीच में, उन देशों के बीच में जिन्होंने इस तरह के इंजन बनाए हैं। और अब हमने क्या किया, हमने दो ट्रेनों को जोड़ दिया। हमने एक इंजन, फिर उसके आगे माल डिब्बे, फिर उसके बाद एक इंजन और फिर डिब्बे, इस तरह से हमने क्या किया, और वो भी डबल स्टैक, मतलब एक के ऊपर एक कंटेनर रखा हुआ है। तो ट्रेन के दो इंजन है, जो बीच में एक इंजन लगाया गया, एक शुरुआत में है, और कंटेनर्स भी डबल है। तो ये काम यहाँ पर किया गया है और ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ी बात है, क्योंकि two into twenty five kilo volt के जो हैं यहाँ पर ये इंजनों की क्षमता है। 6000 टन माल एक बार में ले जा सकते हैं और 120 किलोमीटर प्रति घंटा की अधिकतम रफ्तार से चल सकते हैं। इसके अलावा अत्याधुनिक तकनीक से लैस जैसे कि इंसुलेटेड गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर आधारित प्रोपल्शन तकनीक, वैग डब्ल्यू जी बार ट्वेल्व बी पुनर्योजिंग ब्रेकिंग तकनीकी के साथ काम करता है, जिसमें ब्रेक लगाते समय ऊर्जा की खपत भी कम होती है। तो कहीं ना कहीं भारत भी अब जो है टेक्नोलॉजी बेस्ड जितने भी जो हमारे ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम्स हैं उनकी ओर बढ़ रहा है।
दोस्तों, भारतीयों ने और भी अपना नाम रोशन किया है और इसी क्रम में भारतीय मूल के अमेरिकी जो हैं डॉक्टर राज अय्यर, उन्हें अमेरिकी सेना के पहले मुख्य सूचना अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है। दरअसल अभी ही इस पद को सृजित किया गया था पेंटागन में, जो रक्षा केंद्र है, जुलाई 2020 में, और अब डॉक्टर राज अय्यर वहां पर सीईओ बनाए गए हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में पीएचडी करने वाले अय्यर सेना के सचिव के प्रधान सलाहकार हैं, ठीक है, और सूचना प्रबंधन में सचिव का सीधे तौर पर प्रतिनिधित्व भी कर चुके हैं। ये एक 3 स्टार जनरल के समकक्ष पद है और उन्हें सूचना प्रौद्योगिकी के 16 अरब डॉलर के वार्षिक बजट पर मार्गदर्शन देने का मौका मिलेगा और लगभग 15,000 असैन्य और सैन्य कर्मी उनके अधीन काम करेंगे। अय्यर अमेरिकी सेना को डिजिटल स्तर पर मुकाबला करने के लिए मार्गदर्शन भी करेंगे। डॉक्टर राज अय्यर मूल रूप से तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली के रहने वाले हैं, जहां उन्होंने त्रिची के राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान अर्थात एनआईटी से स्नातक करने के बाद में अमेरिका चले गए। दोस्तों, उनके पिता की पूरी पूंजी केवल एक सेमेस्टर के लिए ही काम आ सकी और उसके बाद में जब पढ़ाई के लिए पैसे नहीं थे, ऐसे समय में उन्हें छात्रवृत्ति मिली और वे आज इस पद पर पहुंच पाए हैं। चलिए पर्यावरण की ओर रुख करते हैं और जानते हैं एक और प्रश्न। राजस्थान में पाए जाने वाले एक जीव को हाल ही में गंभीर रूप से लुप्तप्राय घोषित किया गया है और यह है काराकाल। काराकाल को सिया घोष के नाम से राजस्थान में जाना जाता है। National board for wild life, ठीक है, राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड, जिसे कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की धारा 5A के तहत सृजित किया गया है। उस वन्यजीव बोर्ड ने बुधवार को शाह घोष के लिए एक रिकवरी कार्यक्रम को मंजूरी दी और अब इसे गंभीर रूप से लुप्तप्राय प्रजाति बताया है। दोस्तों, International Union for Conservation of Nature ने इसे लीस्ट कंसर्न रखा है क्योंकि अफ्रीका में बहुत बड़ी मात्रा में ये मिलती है, लेकिन भारत में ये गंभीर रूप से लुप्तप्राय है क्योंकि इनकी संख्या 50 से भी कम है। तो बहुत ही बड़ी समस्या इसके लिए अब हो चुकी है। कैराकल केवल गुजरात और राजस्थान में पाया जाता है। दरअसल ये अर्ध शुष्क क्षेत्र में रहने वाला जीव है और इस जीव को अलग अलग नामों से दक्षिण अफ्रीका में रुईकाट और अरबी में कोरा कुलाक, काले कान वाला, तो इसके जो ब्लैक ईयर्स होते हैं उसके लिए इसे जाना जाता है, जो काफी संवेदनशील है। कच्छ भाषा में हारनोट्रो अर्थात ब्लैक बक्स का हत्यारा, राजस्थानी में मोर मार बघेरा जो मोरों को मारने वाली जंगली बिल्ली है, और फारसी में शिया घोष कहा जाता है। कराकाल की उपस्थिति केवल 3 राज्यों में है और 2 में ही इसकी एक आबादी है जो नोटेबल है। इनमें से एक कच्छ जिले के दलदली इलाके में है जो कल्लो डूंगर नामक जगह है, वहां घास के मैदानों में। दूसरा राजस्थान के सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर में। दरअसल रणथंभौर नेशनल पार्क वो जगह है जहां पर वर्तमान में ये देखने को मिलते हैं। कराकौल के अलावा अब गंभीर रूप से लुप्तप्राय प्रजातियां जो पुनर्प्राप्ति कार्यक्रम में, जो रिकवरी कार्यक्रम में सम्मिलित हैं, उनको टोटल संख्या हो गई है 22। अब इस जीव की जनसंख्या की गणना की जाएगी, उसके साथ इसके आवास की जो हैबिटाट लॉस है उसको देखा जाएगा और इसके बाद गोडावण की तरह ही रिकवरी प्रोग्राम और प्रजनन प्रोग्राम भी चलाया जाएगा। तो ये है वो बिल्ली जिसके बारे में बात कर रहा हूँ। लंबे कान वाली, एक एंटीना की तरह इसके कान यहाँ पर काम करते हैं और इससे किसी भी खतरे की सूचना प्रदान करते हैं।
तो यह है दोस्तों आज के करंट अफेयर्स जिस पर मैंने चर्चा की। तो इन करंट अफेयर्स का लाभ अगर आप उठाना चाहते हैं तो पीडीएफ में इनको प्राप्त कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन से, जैसा मैंने बताया। और भी ढेर सारे कोर्सेज वहाँ पर अवेलेबल हैं, जो खास करके अभी ACF एग्जाम के लिए आप देख सकते हैं, RAS के लिए भी बहुत से कोर्सेज वहाँ पर अवेलेबल हैं। तो आज ही जरूर डाउनलोड करें एप्लीकेशन और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।